ये नवंबर का महीना है और नवंबर आते आते Uttrakhand के पहाड़ी राज्यों में ठंड बढ़ने लगी है, जिस कारण ऊंचाई के स्थानों में बर्फ गिरने की संभावना है। ऊंचाई के स्थानों में हिमपात होने की वजह से आने वाले महीनों में लंबे और ऊंचाई वाले ट्रैक्स कर पाना पॉसिबल नहीं होगा, जिस कारण इन सर्दियों में अपना प्लान Uttrakhand के उन कम ऊंचाई के पहाड़ों को कवर करने का है जो लोगों की नज़र से बहुत दूर हैं। सीधे शब्दों में इस विंटर सीजन में आपको Parvatvasi चैनल में Offbeat ट्रैक्स देखने को मिलने वाले हैं। जैसे कि ये Offbeat Trekking सीरीज़ पहले से चलती आ रही है, तो इस सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करते हुए आज का ट्रैक अपने गांव से लगभग 15 किलोमीटर दूर एक ऐसे पहाड़ का रहने वाले है जो आधार से शिखर तक पूरा जंगल से ढका हुआ है। एक ऐसा पहाड़ जो मेरे घर से साफ साफ दिखाई देते हैं। पहाड़ का नाम है Dokya Dhura, जिसे आसपास के लोगों द्वारा मूर्ति का डांडा भी बोला जाता है। ये पहाड़ अपने पिथौरागढ़ जिले के मुनस्यारी ब्लॉक के नाचनी क्षेत्र में स्थित है। पिछली वीडियो के अकॉर्डिंग आज की वीडियो एक Camping वीडियो रहने वाली थी, पर कुछ कारणों के चलते ये वीडियो प्रॉपर Trekking वीडियो रहने वाली है। आज की तारीख थी 8 नवंबर 2024 और इस सफ़र में हम 4 लोग शामिल थे। ये महीना नवंबर का था, पर इस बार नवंबर के महीने में ना तो ठंड ज़्यादा थी और ना ही मौसम साफ रहा। पिछले साल अक्टूबर के महीने में कुछ ऐसा मौसम था, पर इस बार नवंबर आ चुका था और मौसम अभी तक साफ नहीं था। सुबह के 8 बजे हम 4 लोग घर से आज का सफ़र शुरू करते हैं और 15 किलोमीटर की ड्राइव करके नाचनी क्षेत्र के Murti गांव में पहुंचते हैं। Murti गांव मुनस्यारी ब्लॉक में नाचनी टाउन से लगभग 10 किलोमीटर दूर Dokya Dhura की तलहटी में बसा हुआ है, जहां से हमको आज का पैदल ट्रैक शुरू करना है। अगर Dokya Dhura को मैप के थ्रू समझें तो ये पहाड़ लगभग 1750 मीटर ऊंचाई का है, जिसकी उत्तरी ढलान में तलहटी पे नाचनी टाउन स्थित है, वहीं दक्षिण पूर्वी ढलान में Murti गांव बसा हुआ है। अगर आप कभी मुनस्यारी घूमने जाते हो और थल से गुजरते हो तो थल के बाद नाचनी पहुंचने से पहले लगभग 5 से 6 किलोमीटर इसी पहाड़ में ड्राइव करते हो। नाचनी टाउन के इस पहाड़ की तलहटी में होने के कारण नाचनी से ये पहाड़ एकदम खड़ा दिखाई देते हैं, जो सर्दियों में 2-3 बजे के बाद नाचनी कस्बे में धूप की किरणों को पहुंचने ही नहीं देता, जिस कारण सर्दियों भर नाचनी में बहुत ठंड रहती है। जैसे कि मैप में भी देखा जा सकता है, इस पहाड़ की छाया सीधा नाचनी में पड़ रही है, जिस कारण आसपास के गांवों में धूप निकली हुई है, पर नाचनी टाउन मानो अंधेरे की चादर ओढ़े है।
सुबह के 10 बजे हम उस स्थान पे पहुँचे जहाँ से हमको आज का पैदल ट्रैक शुरू करना था। अगर मैप के थ्रू दिखाऊं तो अपना आज का ट्रैक मूर्ति गांव में इस लोकेशन से शुरू हुआ, जहां से पहले हमको मूर्ति गांव पहुंचना था। उसके बाद लोगों से रास्ते का पता करके लगभग 4-5 किलोमीटर का ट्रैक करके Dokya Dhura तक जाना था। इस पहाड़ के टॉप तक पहुंचने का एक और रास्ता है जो नाचनी के पास यहाँ कहीं से शुरू होते हैं और कालूछीना की धार से होते हुए Dokya Dhura तक पहुंचाता है। Dokya Dhura की पश्चिमी ढलान को कालूछीना या कालछन धार भी बोला जाता है, जिस कारण कुछ लोग इस पूरे पहाड़ को कालूछीना के नाम से जानते हैं। ये पूरा पहाड़ जहां एक तरफ चीड़ के जंगल से ढका हुआ है, वहीं दूसरी तरफ इस पहाड़ में चट्टानें और गहरी खाई है, जहां बीते सालों में कुछ भयानक हादसे हो चुके हैं। इस घाटी की न्यूनतम और अधिकतम ऊंचाई लगभग 1100 से 1500 मीटर तक है, जहां नापड़, मूर्ति, सुरखेत, खतेड़ा, चामा और सीणी जैसे बहुत सारे गांव हैं। इस घाटी के कुछ गांव तक मैं पहले भी जा चुका हूं और जब भी मैं यहाँ को आता हूँ एक अलग सी मायूसी इस स्थान में पाता हूँ। मूलभूत सुविधाओं से बहुत दूर होने के कारण इस घाटी के हर एक गांव से भारी संख्या में पलायन हुआ है।
आपका घर यहीं हुआ।
हाँ, घर ही।
तो ये है मूर्ति गांव। और रास्ते में पानी कहाँ तक होगा था यहाँ से?
रास्ते में सर वैसे गांव में तो पानी है नल पे, वैसे ऐसे पानी तो ऊपर पहाड़ी में नहीं है सर।
ऊपर नहीं होगा, यहीं से भरना होगा।
ना।
वो जो ऊपर घर दिख रहा था वो आएगा रास्ते में,
हाँ, ये आएगा वहाँ भी वही।
ये है ना रास्ता।
हाँ।
तो ठीक है था, धन्यवाद। <laughs> जो आपको ये पहाड़ दिखाई दे रहे हैं ये है खापरचूला पीक। इसको हमने जब चढ़ा था इसके पिछले साइड से चढ़ा था, और यहाँ से भी ट्रैक शुरू होता है इसका, लेकिन यहाँ से जंगल वाला ट्रैक है पूरा। और उधर जो पहाड़ दिखाई दे रहा है वो वाला, उस पर भी जा चुके हैं, मकरचामा पीक है वो। तो यहाँ की ये दो पहाड़ियाँ हो चुकी है और आज तीसरी। यहाँ का एरिया ऐसे है कि चहल पहल बहुत कम है, मतलब नज़दीक नज़दीक पे घर नहीं है, और ये पूरा एरिया एकदम वीरान वीरान सा लग रहा है।
बहुत सारे लोग पहले यहाँ रहा करते थे जो इस टाइम पे गाँव वाँव छोड़ के जा चुके हैं। देखो खंडर मकान, इनको अपनी पहाड़ी में लुट्टा बोला जाता है, जो एक घास के से दिख रहे हैं आपको। इस घास को गाजो बोला जाता है, जिसको जानवर खाते हैं। तो ये गांव वाले लगाते हैं ताकि साल भर उनके जानवरों के खाने के लिए हो पाए। जो इस बुग्याल में दिख रही है आपको छोटी छोटी घास, यही बड़ी हो जाती है एक टाइम पे, सितंबर अक्टूबर के टाइम पे, तो इसी के काट के ये लुट्टे लगाए जाते हैं। कैसा लग रहा है सोनू भैया?
बढ़िया, आनंद आ रहा है, आनंद आ रहा है।
और सोनू भाई के पीछे वो पहाड़ खापर चूल्हा का है ये वाला।
Murti गांव में पहुंचने के बाद इस गांव में पड़ी पलायन की मार को साफ साफ देखा जा सकता है। जिस गांव में कभी 30 से 40 परिवार हुआ करते थे, आज उस गांव में मुश्किल से 10 परिवार बचे हैं जो एक दूसरे से बहुत दूर दूर हैं। कहीं कच्चे मकान तो कहीं बंजर खेत, मानो सालों से आज भी इंसान की राह देखे हैं।
देखो मिर्च के पेड़ है सारे, और मिर्च लगी इनमें बहुत सारी, जितनी भी लाल आपको दिख रही हैं। शायद आप ऐसे प्रॉपर देखिए कितना बढ़िया अभी भी सजा रखा है इस घर को। ऐसे घर बहुत कम रह चुके हैं, जो हैं बहुत ख़राब कंडीशन में हैं। एकदम प्रॉपर अच्छी कंडीशन वाले घर बहुत कम है। इसके भी छत में देखिए छेद है, कुछ सारे तिरपाल वगैरह बिछाए हैं। ये इसलिए बिछाए हैं कि पानी लीक ना हो, बरसात में इन घरों में पानी आने लग जाते हैं। अब इन घरों को बनाना बहुत मुश्किल है क्योंकि अब ऐसे कारीगर अपने Uttrakhand में बहुत कम बचे हैं। जो पहले से बनाते थे इन घरों को वो सारे लोग गुजर चुके हैं, बहुत कम लोग रह गए जिनको ये कला आती है, जिस कारण से ये घर बहुत कम दिखाई देते हैं। अब अभी दिन के टाइम पे गांव के सभी लोग अपने जानवरों को लेके या फिर जंगल वंगल में गए रहते हैं, जिस कारण से ताले लगे सभी घरों में। और ऐसा कुछ आंगन है, देखिए कितना प्यारा घर लग रहा है ये। तो यहाँ कुछ लोग हैं जिनसे पूछते हैं। ये ले मूर्ति ब्यामा घर बार दूर दूर झनिया, ए दुई तीन परिवार यहाँ जास फिर दुई तीन पर कथब देखी इमरान।
मूर्ति भयो छे पाल बोलते घर परवा ब्याह जा जा सकने
यो बाखल बड़ी छ आमा, बढ़िया लग रहे, दूर है बड़ी देखी रही हो।
क्या हाँ जी।
देखो कितनी सुंदर बाखली है। जो ऐसे पुराने घर होते हैं पहाड़ों में लंबी, इनको बाखली बोला जाता है, जहाँ पे दो तीन परिवार एक साथ रहा करते हैं, इनको अपने यहाँ पे बाखली बोला जाता है।
मतलब कितनी परिवार थी सब नहीं ज्ञान ना, अब ननतीन स्कूल स्कूल ना आना या तब सब अब बुढ़ बाड़ी ब्याह एक दुई जने रही ब्याह
हाँ, कदू परिवार जा रहा है नाला में है।
को तो गया 7-8 मेल बना ले हना जो मकान उठे।
अच्छा, वीडियो बना रहे हैं बुबू इनकी।
तो देखिए बुबू जी जंगल से बकरियां ले आए हैं चरा वरा के बढ़िया से। तो पानी पीते हैं यहाँ पे, कुछ देर बैठते हैं, फिर रास्ता पता करके आगे चलते हैं।
गांव के मध्य बनी एक बाखली में पहुंचने के बाद अपनी मुलाकात वहां रह रहे अम्मा बुबू से हुई, जिन्होंने मूर्ति गांव के मुश्किल हालातों के बारे में बताया। अम्मा के अनुसार ना तो यहाँ कोई स्कूल की सुविधा है और ना ही कोई अस्पताल आसपास है। गांव के लिए बहुत समय पहले एक रोड काटी गई है जिसकी हालत बहुत ख़राब है। अपना गांव, अपनी मिट्टी और अपनी ज़मीन छोड़ शहरों में पलायन कोई नहीं करना चाहता, पर सुविधाओं के अभाव में लोग पलायन करने पर मजबूर हो जाते हैं।
तो कुछ देर यहाँ पे बुबू के घर पे बैठे, बुबू ने पानी आनी पिला दिया अच्छे से और रास्ता भी समझा दिया है। अब यहाँ से चलते हैं। ठीक है बुबू।
सही है, ठीक है। हाँ, ऐसे ही आए, ये रास्ता है सीधा, मतलब ऐसे ऐसे धार से ऊपर को, फिर पानी ऊपर से बढ़ना, ऊपर पानी देता रहा।
हाँ हाँ हाँ।
मूर्ति गांव के ऊपर चीड़ का जंगल होने के कारण इस पूरे स्थान में पानी की बहुत कमी है, जिस कारण पहाड़ में पानी मिलना बहुत मुश्किल है। तो मूर्ति गांव के आखिरी घर से हमको टॉप तक पानी के जार पकड़ के चलना था।
तो देखो अपना पहाड़ी भाई सोनू भाई पेड़ में जा चुका है आंवलों के लिए। और अगर अपने ट्रैकर साथी दिखाऊँ आपको, आयुष भाई से मिलिए। आयुष भाई फ्रॉम बलतिर। और तरुण भाई को आपने बहुत बार देखा होगा अक्सर वीडियोस में, तरुण भाई को रालम में भी देखा होगा आपने। तो काफ़ी लंबे टाइम बाद तरुण भाई अपने साथ, और काफ़ी लंबे टाइम बाद आयुष भाई और एक भाई जो पेड़ में चढ़ा है, देखो ये है सोनू भाई। तो 4 लोग हैं हम टोटल। क्या चाहिए यार, इतने सारे आंवले आपको मिल जाएगा ट्रैक में। गुड गुड गुड, कल तक का कोटा हो गया है। तो यहाँ पे पानी का टैंक तो है पर नल नहीं है इसमें। तो घर है ऊपर पे एक, उस घर से भरना पड़ेगा पानी।
अपना घर भर दिया है।
जो अभी बुबू जी से रास्ता पूछा था उस घर पे पूछा था वो, वहाँ से इस साइड से कहीं इतना आ चुके हैं। पानी का टैंक कहीं यहाँ था पर वहाँ से पानी भर नहीं पाए। तो यहाँ पे एक घर दिखाई दे रहे, इस घर पे चल रहे।
अबे अभी नहीं पहुंचे, बाद में जब पहुंचेंगे तब भौंकना।
आजा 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 आजा।
बुबू
हेलो,
पानी भरन छो पानी
बैठो बैठो बैठो।
अमा बेलाक
आज की दौड़ बढ़ गया।
आ ये ऊपर जा रहे हैं, ये इस वाले पहाड़ में ऊपर है जो पानी
कहाँ? बाप रे, पानी पियोगे?
भरने के लिए चाहिए, ऊपर ले जाने हैं ना।
ओहो, बड़ा चक्कर आ।
तो यहाँ पे बुबू जी और अम्मा जी के यहाँ से पानी भर रहे हैं क्योंकि ऊपर पहाड़ में पानी नहीं है।
हाँ हाँ, ना
मैल नहीं बने अभी पानी।
मैं नहीं भेजा, मैं फोटो नहीं बेका।
ना ना ना, ये भी वो खतरा से आता है।
अच्छा, खतेड़ा से यहाँ पानी की कमी है क्या थोड़ा?
हाँ हाँ, ये पानी स्रोत है ना, चौमास में तो आएगा।
हाँ
जहाँ चौमासा भी हुई थोड़े।
हो साल हो गए।
अच्छा, आप ही बनाते हो? तो इनमें देखिए मधुमक्खियाँ हैं, इस पे भी और इस पे भी। तो ये बुबू ने बनाए हैं ये वाले, और जो लकड़ी के गोल वाले दिख रहे हैं आपको, ये सारे बुबू ने बनाए हैं। तो इनको ढड़ बोला जाते हैं, पहाड़ी शब्द है कुमाऊनी में अपने।
पानी की तलाश में हम मल्ला मूर्ति के एक छोटे से घर में पहुंचे, जहां पर एक अम्मा और बूबू अकेले रहते थे। अभी तक हम जितने भी घरों से गुजरे, ज़्यादातर घरों में बुजुर्ग लोग ही मौजूद थे, क्योंकि गांव के कुछ युवा नौकरी की तलाश में बाहर थे तो कोई शहरों में पढ़ाई कर रहे थे। इस गांव में छाई उदासी को यहाँ पहुँचते ही महसूस किया जा सकता था। निसंदेह ये स्थान बड़ा ही खूबसूरत था, पर फिर भी यहाँ एक अधूरापन सा मौजूद था। ये अधूरापन गांव के वो लोग थे जिनके कभी यहाँ होने की वजह से इस गांव में मानो रौनक हुआ करती थी, पर गांव के वो लोग भी चले गए और वो रौनक भी कहीं छुप सी गई। यहाँ आने के बाद, इस गांव से गुजरने के बाद मुझे ज्ञात हुआ कि चाहे कोई स्थान कितना ही सुंदर क्यों ना हो, उस स्थान की असल सुंदरता वहाँ रह रहे लोगों से बढ़ती है।
ये 10 लीटर के है, ये है बहुत भारी है, और ये दो जो हैं ये 5-5 के हैं।
हाँ, 10 लीटर तो ये पाँच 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 पाँच।
तो Trekking में नज़ारे आते हैं, अच्छी अच्छी जगह देखते हैं, वो बात अलग है, लेकिन जो कष्ट होते हैं वो आप देख ही सकते हो। 10 लीटर का जार भाई ने कंधे में टांगा हुआ है और भाई लोगों ने भी 5-5 लीटर के पकड़े हुए हैं, क्योंकि जिस जगह पे हम जा रहे हैं वहाँ ऊपर को पानी बिल्कुल नहीं है, क्योंकि पूरा चीड़ का जंगल है देखो ऊपर, तो पानी साथ में कैरी करके ले जा रहे हैं। जो ये घास दिखाई दे रही है आपको, इन्हीं को बोला जाता है गाजियो। ये है जो ये इन्हीं के लुट्टे दिखाए थे मैंने आपको रास्ते में दिखाए थे जो। इस साइड को गांव वालों ने काटी नहीं है, जिस कारण से घास बहुत ऊंची हो रही है।
भाई वो तो बनियान में भी लगे ही हैं।
देखिए वहाँ पे एक पहाड़ है जो क्लियर नहीं दिखाई दे रहा, विजिबिलिटी बहुत बेकार हो रखी है, हेज छाई हुई है।
उसी समय खा देना, शिलाजीत मिलेगा तेरे को उसमें।
तो सोनू और आयुष के साथ अपना पहला ट्रैक है। जो बूबू मिले वो बता रहे थे कि यहाँ का पानी खतेड़ा से सप्लाई किया जाता है, यानी खतेड़ा से पानी आते हैं इधर के लिए, मूर्ति के लिए। नीचे से लगभग 3 किलोमीटर आए होंगे, 3 या 3.5, और यहाँ से 1 या 1.5 किलोमीटर और होगा। तो ज़्यादा बड़ा ट्रैक नहीं है, टाइम पे पहुँच जाएंगे। अभी लगभग 1 या 1.5 बज रहा होगा। तो आज अपने साथ प्रो ट्रैकर भाई हैं, तरुण भाई, नीचे से झाड़ टेकते हुए ला रहे हैं। और दो भाई भी तगड़े लग रहे हैं मेरे को। तो सारे पहाड़ी हैं तो आदत होती है, हैबिट होती है चलने की। तो यहाँ रास्ता सा तो लग रहा है, लेकिन झाड़ियों के कारण ऐसा लग रहा है रास्ता ढका हुआ है पूरा।
तो कुछ इस तरह 20 लीटर पानी के साथ हमने टॉप की तरफ चलना शुरू किया। कालूझीना के टॉप तक गांव के लोगों का आना बहुत कम होता है, जिस कारण रास्ते में हमको ऊंची ऊंची घास देखने को मिली। चीड़ की पत्तियां पूरे रास्ते में फैली थी, जिस कारण चढ़ाई में आगे बढ़ पाना बहुत मुश्किल हो रहा था। पिछले कुछ सालों से हम गर्मी के सारे रिकॉर्ड्स तोड़ते आ रहे हैं और इस साल भी कुछ ऐसा ही हुआ है। भारत में साल 2024 में अक्टूबर का महीना पिछले 124 सालों तक की ह्यूमन हिस्ट्री में रिकॉर्डेड सबसे गर्म महीना है और लगता है नवंबर में भी यही होने वाला है। आज के ट्रैक में लगभग 1500 मीटर की ऊंचाई में आने के बाद भी यहाँ गर्मी बहुत ज़्यादा थी और ऐसा लग रहा था कि मानो हम 2 महीने पीछे सितंबर में थे। सुबह के 10:30 बजे रोड से पैदल चलने के बाद दिन के 1:30 बजे हम टॉप में पहुँच गए। यहाँ तक गांव के लोगों का आना बहुत कम होते हैं, जिस कारण टॉप में चारों तरफ ऊंची ऊंची घास देखने को मिली।
तो नीचे कहीं से आने के बाद यहाँ से आई हैं कहीं से, तो लगभग 4 आ गए होंगे। और इस साइड आके देखिए टॉप में आ चुके हैं, इस साइड है ऐसा। अब यहाँ से अपना प्लान है ऊपर को जाने का। तो यहाँ से दूर दूर तक के नज़ारों को देखा जा सकता है। सामने पे पिथौरागढ़ ज़िले का भैंसकोट गांव दिखाई दे रहा है।
इस लोकेशन पर कैंप सेटअप कर पाना बहुत मुश्किल था, तो किसी बढ़िया सी Camping लोकेशन की तलाश में हम आगे की ओर चल पड़े। कुछ आगे चलने के बाद एक अच्छी सी Camping लोकेशन हमको दिखाई दी, जो आज रात के स्टे के लिए एक बढ़िया लोकेशन थी।
जो ये पहाड़ है ना कालछन, इस साइड से तो बढ़िया है, लेकिन इस साइड पूरा पहाड़ कफ्फर है, चट्टाने हैं और गहरी खाई है। यहाँ से देखिए रामगंगा नदी नीचे दिखाई पड़ रही, वो वाली है रामगंगा, उधर कहीं देखिए रामगंगा नदी है। लेकिन नवंबर के महीने में भी ये धुंध छाई हुई है पूरी, तो नज़ारे दिखने की उम्मीद नहीं है। लेकिन हाँ, जंगल वाली फीलिंग प्रॉपर आने वाली है, बढ़िया। और इस साइड को कहीं थल होता, अपना गांव दिखाई देता यहाँ से, लेकिन धुंध होने के कारण देखिए कुछ नहीं दिखाई दे रहा।
अपने कैंप लग चुके थे और पानी हम लोग नीचे से लेकर आए थे। अब बस जंगल से लकड़ियां ढूंढ के लानी थी और आग जलानी थी।
तो यहाँ पे आने के बाद अपना कैंप लग चुके हैं, दोनों कैंप लगा लिए। ये है 3 मैन टेंट और जो बगल में है ये है 2 मैन। 2 मैन में हमने सारा सामान रखे है। ये 3 मैन है, इसमें 4 लोग आ जाते हैं, तो रहेंगे हम इस वाले में।
इस स्थान पर भालुओं का बड़ा खतरा था, जिस कारण यहाँ रात में रुकने के लिए आग का जला रहना बहुत ज़रूरी था।
जलाने वाले हो ना ठंडी के टाइम पे ऐसे करके, मच्छर नहीं खाने करके भी हम आग जला देने वाले हुए और धुआं लगे करके।
हरा हो रंग धीरे धीरे पलटने के। सोनू भाई कैसी है? तो सोनू भाई और आयुष भाई, इससे पहले आपने इन दोनों को Camping वीडियो में देखा होगा, दोनों अपने गांव के भाई हैं। तो यहाँ अभी इतना प्यारा सनसेट हो रहा है, हमारे पहुँचने तक कहीं चला ना जाए। ये देखिए बीच बीच में दिखाई दे रहे हैं। तो इसी सनसेट को कैप्चर करने कैंप साइट अपनी इस साइड पे देखिए वो, तो वहाँ से आ गए हैं अभी। तो सनसेट हो रहा है पीछे, सनसेट देखने के लिए ही यहाँ पे आए थे। देखिए हल्का हल्का आपको लाल दिखाई दे रहा होगा होराइजन पीछे पूरा। तो वापस कैंप साइट पे चलते, चाय बन के तैयार है। जब तक चाय ना पियो तो मज़े नहीं आते हैं। आयुष भैया, लगता है तुमको भी ऐसा?
हाँ हाँ, जब तक पहाड़ों में चाय ना पी जाए तब तक आनंद नहीं आता।
आप भी कभी ट्राई करना, कभी ऐसे पहाड़ों पे निकलते हो घूमने, मतलब बंद कमरे के अंदर चाय पीना अलग चीज़ है और पहाड़ों में खुले आसमान के नीचे जंगल में बैठ के चाय पीने का मज़ा कुछ और है।
पहाड़ों में आओ तो अलग ही है।
तो धीरे धीरे दिन ढलता गया और इस पहाड़ के टॉप पर ठंडा भी बढ़ता गया। जैसे जैसे अंधेरा होना शुरू हुआ, इस स्थान पर तेज हवाएं चलनी शुरू हुई। एक तरफ से ठंडी बर्फीली हवाएं थी, वहीं दूसरी तरफ आग की गर्मी में बैठना एक अलग सुकून था। अपने को चाय बहुत पसंद है और वही चाय अगर ऐसे माहौल में, ऐसे स्थान में मिल जाए तो अपने लिए इससे आनंद की बात और कुछ नहीं हो सकती।
पिछले साल इन्हीं दिनों हमने धामी गांव में Camping की थी और तब का मौसम एकदम साफ था। तब हिमालय को एकदम साफ साफ देखा जा सकता था, पर अभी के समय में हिमालयाज कहीं गायब से थे। अगर इस माहौल में अपने सामने हिमालय का नज़ारा होता तो ये माहौल और भी अद्भुत हो जाता।
तो अभी का टाइम ये है, आटा गूँथ दिया गया है, आटा मैंने गूँथा है और तवे का काम तरुण भाई संभाल रहे हैं, गोले बना रहे हैं अपने आयुष भाई। और रोटी आज सोनू दिन में से ही कह रहा था कि मैं बेलूंगा मैं बेलूंगा, तो रोटी का कार्यभार सोनू के पास है।
आपकी जहाँ गोल हुई
वही नहीं गोल। अरे बढ़िया भाई, ये देखो भाई, जैसी पूली थी वैसी रोटी बनाई है भाई ने, प्रॉपर गोल रोटी है। गुड यार, तू है भाई Trekking में ले जाने लायक।
तेरे को लेके जाऊंगा मैं आपसे रोटी, तो रोटी का काम दे रही है। जैसे तो तू इतनी सी बना रहे है, फिर मैं अभी तो ज्यादा नहीं डाला।
कहता बंद कर दे यार अब।
ज्यादा फैल नहीं रहे।
बढ़िया रोटी।
आग कम हो गई। चलो चलाना हो ना, आग ना हो जाती।
अभी तो ठासेंगे इसको, ठसेगी अंदर को पूरा है।
बहुत कम बनेगी।
तो खाना बनके तैयार है, खाते हैं जरा टाइम पे।
खोल दे कितना तो गिरेगा।
नहीं गिरेगा अब, नहीं गिरेगा, नहीं गिरेगा।
हिला थोड़ा, हिला ले अब हिला ले।
अब बोतल ढक्कन लगा के हिला ताकि पूरी।
तो रात के लगभग 10 बजे अपना खाना बनकर तैयार था और खुले आसमान के नीचे बैठकर आराम से खाना खाया। इस टॉप में चलती हवाओं के सामने चूल्हे की आग काफ़ी नहीं थी, तो कुछ और लकड़ियाँ इकट्ठा करके हमने Bonefire जला ली, जो कहीं ना कहीं सही डिसीजन साबित हुआ। खाना खाने के बाद देर रात तक हम कैंप के बाहर बैठे रहे, क्योंकि बाहर जलती आग को देखकर अंदर जाने का मन ही नहीं किया। आग के सामने बैठे बैठे कब रात बीत गई और कब सुबह के 4 बजने को आए पता ही नहीं चला।
तो कॉफ़ी बन के तैयार है, टाइम हो रहा है 1 बज रहे होंगे लगभग रात के। तो मज़ेदार यार, तीन ही यहाँ पीने वाले।
अपने दो साथी गहरी नींद में थे और हम दो लोग अभी भी बाहर ही बैठे थे। सुबह के लगभग 5 बजे हमको जंगल की ओर से कुछ आवाज़ें सुनाई दी, जो पता नहीं किस जानवर की थी, पर वो आवाज़ें बड़ी भयानक थी। मैंने वो ऑडियो रिकॉर्ड की है, अगर आपको कुछ समझ में आते तो कमेंट्स में ज़रूर बताना। इन आवाज़ों के आने के बाद हमने Bonefire और तेज कर दी और सुबह के लगभग 6 बजे सोने चले गए।
तो सुबह उठने के बाद अपनी मैगी बन के तैयार है, तेल वाली मैगी, और चारों भाई एक ही से बैठ के खा रहे। तो कल की रात यहाँ पे बहुत बढ़िया रही। और इस साइड से कल यहाँ जंगल से कल आवाज़ें आ रही थी। कल हम लगभग 5 साढ़े 5 बजे तक भाई और मैं यानी तरुण और मैं उठे हुए थे। मैं वीडियो में भी डालूंगा वो आवाज़ें, ऑडियो रिकॉर्ड की है, हल्की सी आवाज़ें थी, अब बताना किस चीज़ की थी। यही से आ रही थी नीचे कहीं से, इन जंगलों से। ये रोड है, ये रोड से फिर इधर कहीं जाती है, वो दिख रही है, इसके बाद रोड है, यहाँ से पैदल हुआ था इससे अच्छा तो यही पैदल
हुआ क्या बताओ लंबी उस दिन।
यहाँ नीचे खाई है देखो, खतरनाक वाली खाई है। यहाँ से नीचे जो ये रोड दिखाई दे रही है ये है नाचनी से बांस बगड़ को जाती है, ये वाली रोड जो आपको नीचे दिखाई दे रही है ये वाली। यहाँ से नीचे खाई देखिए एक बार, ये देखिए बेटे, इतनी गहरी खाई है यहाँ से नीचे, मैं क्या बताऊँ यार, ये तो बहुत ही तगड़ी है यार। तो ये दिखाई दे रहा है नीचे कहीं, देखिए नाचनी टाउन है ये, और उसके बगल में जो पानी की धार है रामगंगा नदी है वो, देखिए कितनी बढ़िया दिखाई दे रही है यहाँ से।
अगर मैप के थ्रू इस पहाड़ की जियोग्राफिकल लोकेशन आपको बताऊं तो Dokya Dhura का ये डाना लगभग 1750 मीटर ऊंचाई का है, जो रामगंगा नदी के पूर्व में स्थित है। रामगंगा नदी से लगा होने के कारण इस पहाड़ की पश्चिमी ढलान सीधा नदी तक उतरती है। Dokya Dhura के आसपास स्थित कुछ ऊंचे पहाड़ों की बात करूं तो गोकुलधुरा, खापरचूला, मकरचामा, भालधुरा और रामगंगा के पार कालीनाग जैसे कुछ पहाड़ Dokya Dhura के सबसे नज़दीक के पहाड़ हैं। इस पहाड़ के आसपास बसे कुछ गांवों और कस्बों को देखा जाए तो नाचनी, हुबली, Murti, सुरखेत, नौलड़ा, रिंगोनिया और फलियाटी जैसे कुछ गांव Dokya Dhura के सबसे नज़दीक के गांव हैं और लगभग सारे गांव इस पहाड़ की तलहटी में स्थित हैं। Dokya Dhura के उत्तर में रामगंगा नदी के पार का पूरा क्षेत्र बागेश्वर जिले में आता है। सीधे शब्दों में बोला जाए तो रामगंगा नदी अपने उद्गम से लेकर यहाँ पहुँचने तक दो जिलों को अलग करती है।
कालछन बोला जाता है। कभी आप अगर नाचनी जाते हो, मुनस्यारी को जाते हो, तो नाचनी से एक बार पीछे को देखना, मतलब जिस पुल को आप पार करके नाचनी पहुँचे होगे, पीछे को देखना, आपको एक खड़ा पहाड़ दिखाई देगा बहुत ऊंचा। यही वो पहाड़ है जिस पे हम अभी हैं, जिसको यहाँ से चढ़ना तो नामुमकिन है, इसको चढ़ा जाता है इस तरफ से।
तो अभी इस जगह पे आ रखे हैं, यहाँ से प्रॉपर नाचनी का मार्केट दिखाई दे रहा है। थोड़े से पेड़ वेड़ लग जा रहे हैं जिस कारण से ढक जा रहे हैं।
बताया करो ना क्या बोलना है, वही बोलेंगे।
इस पॉइंट से देखो लेकिन, अरे भाई यहाँ से संगम दिखाई दे रहा है। ये वाली नदी का मेरे को नाम नहीं पता है, तो ये नदी जो है नाचनी में रामगंगा से मिल जाती है और ये वाली लीक जो है पूरी रामगंगा की है।
तो कुछ इस तरह के अनदेखे अनुभव के बाद दिन के लगभग 1:30 बजे हमने वापस लौटना शुरू किया। Trekking और Camping करते करते पिछले कुछ सालों में ऐसे ऐसे नज़ारे मैंने देखे हैं कि अगर किसी ट्रैक में अब नज़ारे ना भी दिखाई दें तो फिर भी एक अलग सुकून मिलते हैं।
सब सामान चेक कर चुके हैं हम अपना। और सबसे ज़रूरी है कि अगर आप ऐसी जगहों पे कभी भी कैंप वगैरह लगाते हो कहीं पे भी, तो आपके द्वारा अगर कोई ऐसे पन्नियाँ प्लास्टिक वगैरह फैला हुआ है तो उसको या तो जला दीजिए या फिर अपने साथ ले चलिए। ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। कल रात वीडियो में, मतलब वीडियो तो कैप्चर नहीं कर पाई लेकिन ऑडियो है मेरे पे, मैंने ऑडियो सुनाई होगी आपको, तो उसमें एक आवाज़ कैप्चर हुई थी। अब पता नहीं चल पा रहा था, मुझे जैसा लग रहा था कि शायद से भालू की आवाज़ हो सकती थी। कल जब हम आ रहे थे तो ये इतने इतने तक दबी थी घास, इतनी थी कितनी थी ये, यहीं यहीं तक दबी थी ये घास कल, और आज देख रहे ऊपर तक दबी है। अब अगर आपको किसी को पता है क्या हो सकता है तो कमेंट में बताना, ये क्या भालू के काम हो सकते हैं, हम जानना चाह रहे हैं, क्योंकि कल यहीं यहीं तक दबी थी और कल रात हमको यहीं से जानवर की आवाज़ भी आई रात में।
धीरे धीरे अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते हुए अब समझ आ गया है कि प्रकृति के बीच रहना ही अपने आप में पर्याप्त है। अब लालसा उन नज़ारों की नहीं है, क्योंकि सुकून प्राप्ति के लिए नज़ारे दिखाई दें ये ज़रूरी नहीं है।
तो इसी रास्ते से कल हम ऊपर आए थे। खड़ी ढलान है और पिरूल हो रखे हैं जो चीड़ के पेड़ की पत्तियाँ होती हैं, तो फिसल रहे हैं पैर बहुत ज़्यादा। हाँ अभी ढलान ज़्यादा लग रही है ये।
तो टॉप से 1:30 बजे नीचे को लौटने के बाद शाम के लगभग 3 बजे हम Murti गांव में पहुंचे।
हाँ क्या डर लगी है बहन बड़ी वहाँ धुरन होल बड़ी लागू है।
हाँ बड़ी लागू डांडुरनत
हमें वहाँ सब हमारे जंगल भी होता है, सब भूमि पे है।
तेम जा छा मेल के कदू टाइम जा छा।
आजकल कम जनु
हाँ
झाड़बाट फिर वहाँ जने भ्या उही धुरे धुर पर पल्ट रुपियाँ कालो छन् वहाँ टोटल वहाँ पूरी भूमि भ्याई है।
अच्छा हाँ अच्छा उते पल तरफ। अच्छा
अहिले हमारे को मल में ना वहाँ साढ़े बंजर पड़ा मल में कफल को वहाँ रोनी ब्याह ज़्यादातर यहाँ ले रोनी ब्याह वहाँ ले वहाँ पर टोटल पूरा जंगल देखी पीछे वहाँ भी जंगल है वहाँ।
हाँ हाँ अच्छा हाँ
जंगल वहाँ भी गोरु बक्कार कथप पर वहाँ तो जने भ्या वहाँ पे मांग वहाँ भ्या
दूध बात चराउना यहाँ मांग में ब्याह झाड़ में
यो पल तरफ वाल गु कवाल भेजो तो पर सुर्खियात बनाओ।
गांव में पहुंचते ही हमको गांव के कुछ लोग मिले जो हमारे नीचे लौटने का कब से इंतज़ार कर रहे थे। वो लोग अपनी वीडियोस देखते थे और अपने घर वालों को भी अच्छे से जानते थे, तो उन्होंने हमको चाय के लिए पूछा। चाय पीते हुए गांव वालों ने बताया कि हम कल से वापस नहीं लौटे थे, तो उन लोगों को थोड़ी चिंता हो रही थी क्योंकि जिस पहाड़ के टॉप पे हम Trekking के लिए गए थे वहाँ बीते सालों में कुछ लोग पहाड़ से गिरकर अपनी जान गंवा बैठे थे। असल में जिस स्थान पे हम खड़े होकर वीडियोस बना रहे थे, कुछ समय पहले ठीक उसी स्थान से कुछ लोग खाई में गिर चुके थे। साथ में गांव वालों ने हमसे एक बात बोली कि कल रात तुमको जंगल में कुछ न कुछ आवाज़ें ज़रूर आई होंगी, क्योंकि जिस स्थान पे तुम पिछली रात रुके थे वहाँ कुछ ऐसी ऊर्जा मौजूद है, कुछ ऐसे तत्व हैं जो लोगों को अपनी मौजूदगी का प्रमाण ज़रूर देते हैं। पिछली रात हम दो लोगों ने कुछ आवाज़ें सुनी भी थी, पर अपने अनुमान से वो आवाज़ किसी जानवर की ही थी।
जान पहचान होगी।
हाँ ठीक है दाजू, मिलते हैं।
ठीक है, मिलेंगे उधर ही।
हाँ हाँ ज़रूर दा।
तो इस सफ़र की आखिरी चाय गांव वालों के साथ बैठकर पी और सभी लोगों से विदा लेकर वापस घर को लौट गए। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो Parvatvasi चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके इस चैनल में अपना सपोर्ट ज़रूर से दिखाना। बहुत जल्द आप लोगों से फिर मुलाकात होगी किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए be safe and bye bye.